नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है या आपके अपने यूटूब चैनल पर इस उडियों जो बात करने वाले MLSU का जो आप examination form apply करते हैं form apply करते समय काफी student के generally यह समस्या आ रही है duplicate student found जब registration करते हैं तो यह समस्या देखी गई है तो इसी के बारे में बात करने वाले student क्या गलती कर बैठते हैं जिस वज़त से यह duplicate student found जो समस्या आ रहे हैं और साथ ही यह doubt रहता है कि duplicate student found जो इस पेसली यह आ रहा है और जो आगे और भी है जो certificate upload photo signature upload जो size के regarding issue आ रहे हैं और भी रोल नंबर में भी जो upload यह अधर उनिशेटिस आए तो उनका भी तो थोड़ा वीडियो थोड़ा लाश्ट तक जरूर देखें वीडियो के डिस्क्रेशन में आपको WhatsApp गुरूप बना रहा है mlc का वो भी जोइन कर लें और साथ ही टेलिग्राम गुरूप और चैनल की भी लिंक दे रहे हैं और वापस जब यह हो गया तो फिर वापस से अपन फॉर्गेट किस परकार से करने वाले उसकी भी बात करने वाले तो में लें चलता हूं आपको ऑफिसल साइड पर जब आजाएंगे अपने एपलाई किया तो और आपका ग्स की थे हैं इसको फिर काफ से यसा होता है कि जो यह डाल रखा या एप जब आप एक्जाम फॉर्म बढ़ते तो यहां पर आते हैं तो यहां पर जो क्लिक है फॉर रेगुलर एंड जो डिप्लोमा एक्जाम इनिस्टिन फॉर्म दिखता है जनरली जो इस्टुटेंट रहते वह इस पर डारेटी के लिए क्लिक करके कर लेते हैं तो उनका फिर पासवर्ड चाहिए होता है तो वह सकते हैं और जो सेकेंडिर वाले वाले वो तो उनका तो कोई सब्सक्रीब होता है थिस जलनके कwyddड़ा ठाब भी चाहरं सी ना यह सो करता है यह हैं यह सुनी करता है यहां तो फिर आदा स्फर करता यह तो उस्य halten है तुर सुमय आप क्या करते हो कि नहीं साइब इस साइड में बना में मैं जैसे तो फिर वापस जो आपका एक्जामिनीशन पोर्टल वहां पर आपको हूम पेज पर चला जाता है तो इसलिए फिर दुबारा से आपको करना रहता है फिर दुबारा से आप करते हैं जैसे ही मैंने इसको क्ले और करूओं या और ये वाण पर इसलिए हो पता है तो इसमें आप दुबारा से करेंगे तबैर के इस परकार से वहापस इस जगए जाते हैं दूबार से ख़िए फिर वही आएगा student duplicate found student duplicate found वही आने वाला है तो इसलिए फिर उस case में आपको क्या करना रहेगा जो आपको help line number दे रखें help line number पे contact करके ले सकते फेस्ट option help line number पे contact करें second university को आप mail वेज़ दे कि हमाने registration कर लिया है और password जो आपके registration number चाहिए दो option यह और third option आप university जाके भी ला सकते हो इस परकार से आप कर सकते हो यह बात रही duplicate student found की यह करने के बाद में अब second जब issue आता है आप roll number जब उसमें fill up करेंगे personal detail में personal detail में जब आप roll number fill करेंगे roll number fill करते समय जो काफी student mlhc से graduation नहीं कर रखी है तो उनका issue रहता है कि roll number में digit के साथ में alphabet भी रहता है तो उस case में आप जब roll number लगाएंगे तो duplicate जो last qualification roll number found इस परकार से आपको देखने को मिलेगा तो उस case में आपको क्या करना जैसे कि जो आपके roll number बीस या फिर बीए बी जिस परकार से रहता है बीस में digit और फिर वापस number इस परकार से दी रहता है तो आपको for example मैं complete दिखा देता हूं जैसे कि मानलो बीस बीएस सी जीरो एकतीस बीस इस परकार से आपके roll number है और फिर इस अब जब सीधा डारेक्ट इतना यह डालोगी तब तो वह आएगा काफी यूनिशिटी में यह रहता है इस परकार से सीधा डारेक्ट आपको digit digit टाइप कर लेना उसे कर लेंगा तो आपका summit हो जाए उसके बाद बात रहती फोटो की कोटो से तो साइज का रहता है तो साइज का ध्यान रखे 100 के भी में रखना है फॉर मेट आप जे पी जी या फिर जे पीजी में रखे वह जाएगा फोटो और सिगने सब साइज का इस रखना बाकि कुछ नहीं सो के भी आप किस फरकार से कर सकते हैं तो सीदह गूगल पर टाइप करे तो आपके साइज हो जाएगी और नेक्ट रहता है जो डोकुमेंट अप्लोड करते समय जो सर्टिफिकेट की रिगार्डिंग टीसी माइग्रेशन जिसका नहीं कर रखा है लेकिन गैपनी लेर का है फिर भी गैप सर्टिफिकेट मांग रहा है तो उसमें क्या करना रहेगा मैंने कंप्लीट इक डिटेल से वीडियो बनाकर अप्लोड कर लिया था वह आप चैनल पे जो विजिट करें कंप्लीट इस आपको बास समय है तो वह देख ले बाकि मैंने तो जो डुप्लीकट इस्ट्वेंट फांड को लेकर कापकी कमेंट आ रहती इसलिए मैंने वीडियो इस